कम से कम देखिए, एक खिसारी आगे आया, तो आज रभी भीया ने आगे आया ना, तो मैं यही चाहता हूँ, कि बाकी भी जो लोग हैं, उनका भी आँख खुल जाए थोड़ा सा, और अभी बाढ़ आ रही है, बाढ़ आई है, तो मैं चाहता हूँ, कि हर आदमी कम से कम 20-25- 25-25 रुपे भेजवाओ, उन गरीब रहत के लिए, मैं भी भेजवाता हूँ, तो आप भी भेजवाओ, सब हम एक मिलकर और एक फंड देते हैं, उन गरीबों के लिए, जिन गरीबों ने हमें बनाया है, हमें चुना है, मेरा अभी भीया को दिल से थैंकि हो भीया, कि आप आगे आए, कमसे कम मुझे देखकर ही तो आगे आए, क्योंकि आज तक तो मैंने कभी नहीं देखा था किसी को ऐसे करते हुए, आज 2-3 साल से सबको देख रहा हूँ, कि मैं 2-3 साल से 4 साल से मैं भी आक्टिव हुआ हूँ, उस समय मेरे पास 25 यसा नहीं रहता था, तो कईस हो जाए अक्ति हमको कहना गी बताइए जब हम तसावारी तब होएंगे जब हमारे पास गाड़ी होगी जब गाड़ी यह नहीं होगे हम खुदे साइकिल से चलते थे तो कई सड़ोएंगे तो वही सारी चीजे है और रभी भिया बड़ी सुल्चे वाल सुल्चे ब्यक्ति है वो तो हम लोग के आदर्स हैं गारजियों सुरूफ हैं लेकि आज सुनके मुझे अच्छा लगा जब उन्होंने गरीब बच्चों के साथ अपना बड़े बनाया यह बहुत सा राहनिये हैं मैं रभी भिया का ताहे दिल से सुकरियादा करता हूँ मैं अभी दिल्ली में मि संसद में उन्होंने आवाज उठाया तो इसके लिए हम सारे भजपुरियों को गर्ब महसूस होना चाहिए रभी भिया पे कि उन्होंने कम से कम संसद में हमारे भजपुरी के बारे में और हमारे भजपुरी के लिए लड़ाई छेडी तो कम से कम लेकि मैं चाहता हूँ कि उन्होंने जब छेड़ा है तो मैं BJP सरकार से भी अपिल करना चाहता हूँ कि प्लेज उनके जो बाते है वो जाय नहीं होनी चाहिए वो कम से कम आठीवानी सुची में सामिल हो सिर्फ उन्होंने बोला है लेकि अब BJP ही कर सकती है इसको कि आठीवानी सुची में उसको लेजगर जाएगी कि नहीं जाएगी तो अगर लेकर नहीं जाती है तो सरकार दोसी है सरकार को बोलना पड़ेगा और भजपुरी भासा को भी समझना पड़ेगा कि आएक रभी किसंजी ने उन्होंने आवास तो उठाई लेकि अब ये काम रहा गया है बिजेपी का और हमारे मानिये परधान मंतरी जी का जो कि इस मुद्दे को आठीवानी सुची में सामिल करें तो मैं अपिल करता हूँ कि हम भजपुरी के लिए लड़ाई रहे और पहली बार एक रभी भिया मेरे महादेव ने बोला है संसत भौन में तो मैं उनके बातों को समर्थन करता हूँ और मैं पुरी भजपुरी समाज के तरफ से समर्थन करता हूँ अभी भी आपका और आज आपने जो काम किया है उसके लिए बहुत दिल से थैंक्यू कि आज आप गरीब बच्चों के साथ अपना बड़े मनाएं ये खुशी आप देखिएगा बड़ी अच्छी होती है विया